नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। भारत और मेजबान ऑस्ट्रेलिया के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का पहला मुकाबला सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पर खेला गया। इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को तीन सौ पचहत्तर रनों का बड़ा लक्ष्य दिया था। लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम इंडिया ने शुरुआत ठीक ठाक की। शिखर धवन और मयंक अग्रवाल की जोड़ी ने पहले विकेट के लिए पचास रन जोड़कर एक शानदार शुरुआत दिला दी थी, लेकिन इसके बाद Josh Hazlewood ने अपना जलवा दिखाया। जी हां, Josh Hazlewood ने इसके बाद टीम इंडिया को तीन झटके दिए, वो भी जल्दी जल्दी। जी हां, Josh Hazlewood ने पहले मयंक अग्रवाल को बाईस रन के स्कोर पर चलता किया और इसके बाद शानदार लय में बल्लेबाजी कर रहे कप्तान Virat Kohli को भी कैच आउट कराकर चलता कर दिया। Virat Kohli इक्कीस गेंदों पर इक्कीस रन बनाकर आउट हुए। इस दौरान उन्होंने दो चौके और एक बड़ा छक्का भी लगाया था। Virat Kohli जिस अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे, लग रहा था वो आज शानदार पारी खेलेंगे, लेकिन सिर्फ इक्कीस रन बनाकर वो वापस पवेलियन लौट गए। इसी के साथ ही सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पर Virat Kohli का रिकॉर्ड बद से बदतर होता चला गया। आपको बता दें, ये Virat Kohli का सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पर छठा मुकाबला था और अब तक खेले गए छह मुकाबले में वो एक भी अर्धशतक इस मैदान पर नहीं लगा पाए हैं। आपको बता दें, इससे पहले इस मैदान पर उनका सर्वाधिक स्कोर इक्कीस रन था और इस मैच में भी वो सिर्फ इक्कीस गेंदों पर इक्कीस रन बनाकर वापस पवेलियन लौट गए। आपको बता दें, इससे पहले बल्लेबाजी करने उतरी ऑस्ट्रेलियाई टीम की तरफ से कप्तान Aaron Finch ने एक ताबड़तोड़ शतक जड़ा और इसके बाद Steve Smith ने भी सिर्फ बासठ गेंदों पर शतक ठोककर ऑस्ट्रेलिया की पारी को तीन सौ चौहत्तर तक पहुंचा दिया। अंतिम ओवरों में मैक्सवेल ने भी उन्नीस गेंदों पर पैंतालीस रनों की पारी खेली थी। टीम इंडिया को जीत के लिए तीन सौ पचहत्तर रनों का टारगेट मिला था। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।